Hello everyone, this is Pawan Sharma and I welcome you all to my channel. और गाइज ये रिकैप का वीडियो मैंने आपके लिए इसलिए शुरू किया है ताकि आपको जो है सेम टाइम फ्रेम में ज्यादा इंफॉर्मेशन दिया जा सके। रिकैप का वीडियो जो है आपको ये बताएगा कि आज जो है आपने कहां-कहां गलतियां करी हैं और क्या अपॉर्चुनिटीज हैं जो आपसे मिस हुआ है। क्योंकि देखिए जब आप मार्केट में होते हैं तो बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं, आपको लगता था कि आपने यहां पे जो है डिसीजन लेना था, लेकिन आपको किसी वजह से वो कॉन्फिडेंस बिल्ड नहीं हुआ और आप डिसीजन नहीं ले पाए। तो अब जो है इस रिकैप के वीडियो से वो जो डिसीजन आप ले रहे थे वो सही होगा तो आप उसको कल वापस ले सकते हैं। ये हमारा मोटिव है। तो चलिए बात करते हैं निफ्टी के साथ शुरू। निफ्टी की बात करते हैं तो निफ्टी में देखिए पहले आपको ये चेक करना होता है कहां कहां सपोर्ट प्लेस किया गया है। ठीक है, ये आप ऐसे लाइन लगा लीजिए, लाइन लगाने की जरूरत नहीं होती, मतलब आपकी आईज जो है ये बताएंगे कि कहां कहां सपोर्ट है और आपको ये बताया जाएगा कहां कहां रेसिस्टेंस है। तो जहां पे सबसे नियरेस्ट सपोर्ट होगा, जैसे ये वाला दो लाइन बनी तो ये नियरेस्ट है, अगर आपकी यहां बनी है तो आप इसको इग्नोर करेंगे थोड़े टाइम के लिए, आप इसके ऊपर फोकस करेंगे। तो फोकस जहां करेंगे वो फोकस आपको यहां मिलेगा। तो मतलब सबसे नियरेस्ट जो था वो यही रहा कि आज जो है मार्केट यहां से लेके बस यहां के, तो आपके पास ज्यादा चॉइस नहीं बचा। इसके बीच में अगर आप करेंगे तो कितना मिलेगा, कुछ भी नहीं। ये देखिए सबसे छोटा भी बात करता हूं, छोटे के अंदर भी कुछ खास नहीं मिला आपको, यहां से लेके यहां तक, which means a very small range जो है आज आपको निफ्टी ने प्रोवाइड किया। देखिए इतना छोटा सा रेंज। तो जब भी ऐसी रेंज की बात करेंगे ये वाला, तो अब मोमेंटम कहां से शुरू होने वाला था, यहां से, क्योंकि ये सपोर्ट यहां रहा। राइज कहां से शुरू होगा, यहां से, लेकिन ऊपर की तरफ आपके पास में पहले ही पता है कि इससे ऊपर मार्केट नहीं जाएगा। तो आज की मार्केट में अगर आपने निफ्टी में ट्रेड लिया था तो हो सकता है आपको प्रॉफिट ना मिला हो, क्योंकि 70% जो है मार्केट एक साल के अंदर, वन ईयर के अंदर 70% of the time market range bound रहती है और आपको ऐसी कैंडल मिलेगी। ऐसे टाइम पर रहेंगे, नो ट्रेड बात कीजिएगा, ठीक है, कोई ट्रेड नहीं होगा ऐसे टाइम पे। और बैंक निफ्टी के बारे में बात करते हैं। देखिए बैंक निफ्टी ने वापस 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 ये देखिए, ये है आपके पास में बैंक निफ्टी, ठीक है। अब सपोर्ट कहां पे है आपके पास में, चेक कीजिए, सिंपल सी बात कीजिए। ये देखिए आप देख रहे हैं। उसके बाद में मेजर रेसिस्टेंस कहां प्लेस किया गया, यहां के आसपास प्लेस किया गया। मैं कैंडल की तरफ नहीं देख रहा हूं, लेकिन यही रेंज थी। तो कल अगर आपको याद हो, हम बार बार बात कर रहे थे कि 550 पे जो है स्ट्रॉन्ग सपोर्ट रेसिस्टेंस प्लेस किया गया है और 20 टू 200 के आसपास जो है स्ट्रॉन्ग जो है हमारा सपोर्ट प्लेस किया गया। तो रेसिस्टेंस पे तो हमारा जो है थोड़ा सा पीछे रह गए, सपोर्ट के आसपास पूरा दिन मार्केट जिगजैग रहा, इसकी वजह से हो सकता है हमें नो ट्रेड रहा हो बैंक निफ्टी के अंदर भी। देखिए मार्केट जो है ना हर रोज अपॉर्चुनिटी नहीं देती है, मार्केट जो है आपको जब अपॉर्चुनिटी देती है तो आप समझ जाइएगा कि एक मेजर मूवमेंट जो होती है, ओके, वो जो है आपको ट्रेंडिंग मार्केट में ही मिलेगी। तो आप जो है अपने आप को रेंज बाउंड मार्केट से बचा के रखिए। अगर हम बात करें एसीसी लिमिटेड की, ठीक है, एसीसी लिमिटेड पर देखिए यहां से शुरू हुआ, एक बड़ा कैंडल बना, हमेशा जब बड़े कैंडल के बाद में फिर से कंसोलिडेट करने की कोशिश की, फिर एक ही बड़ा कैंडल बन गया। यहां पे आप कभी भी, जैसे मैंने कहा है कि जब बिग रेड कैंडल गिर रहा है तो कोई ट्रेड नहीं लेंगे, और जब ग्रीन कैंडल ऊपर जा रहा है तो भी कोई ट्रेड नहीं लेंगे, क्योंकि उसके बाद में जब कैंडल बहुत बड़ा होता है तो प्रॉफिट बुकिंग आती है, और जब गिरता है तो शॉर्ट कवरिंग आती है। इसका मतलब है आपको जो है ट्रेड या तो आपको यहां लेना चाहिए था, या फिर आप जो है उसके बाद में कंसोलिडेशन का वेट करेंगे, तो इसका मतलब है कोई ट्रेड नहीं रहा जो है हमारा एसीसी के अंदर। अगर हम बात करें बालकृष्ण इंडस्ट्रीज की, तो बालकृष्ण इंडस्ट्रीज में देखिएगा हमारा जो बाय था वो था 1380 पे, तो एक सपोर्ट देखिए कहां ले रही है, स्टॉक ऊपर गया, यहां पे क्लोज किया, फिर से यहां क्लोज किया, फिर से इधर लगातार क्लोज किया, मतलब ये हमारा कंफर्म हो गया जो है 1380 पे सपोर्ट ले रहा है, और यहां से बाउंस बैक करके जो है हमारा 1394 95 के आसपास जो है स्टॉक ने हमें दिया, तो which means hitting our first target. तो इस बात का ध्यान रखिएगा जहां स्टॉक सपोर्ट लेता है, अगर आपके पास में आज का सपोर्ट बन गया ठीक है, अगर आपके पास में स्टॉक नीचे गिर जाता तो ये आपके पास सपोर्ट आता, जो इन दोनों ने फर्स्ट दोनों कैंडल ने जो है उसको मैच्योर भी किया और उसके बाद में आज का सपोर्ट बनाया और जो है ऊपर की तरफ लेकर गया। अगर हम आगे बात करें आयशर मोटर में, आयशर मोटर में ये दिन था हमारा पहला जो कैंडल गिरा, उसके बाद तुरंत कंसोलिडेट किया। अब देखिए कहां सपोर्ट बना, यहां सपोर्ट बना जो था 2140 पे। अगर हम बात करते हैं हमारे एंट्री की, तो हमारे पास 2145 का एंट्री है, तो समवेयर क्लोज। उसके बाद एक कंफर्टेबल फॉल हमें देखने को मिला विच वेंट टिल 2120, जो ये हमारा था फर्स्ट टारगेट का। तो याद रखिएगा जब भी स्टॉक जो है आपको ऐसी एंट्री देता है बड़े के बाद में रुक जाती है, जैसे मैं कहता हूं हमेशा, देखिए इतना बड़ा फॉल आया फिर से गया, फिर स्टॉक एक मोमेंटम लेता, कहीं पे कहीं अपने आप को रोकता है वो, ठीक है, दोनों लेवल्स पे, तो ये आपका स्टॉप लॉस हो जाता है, ये आपका एंट्री हो जाता है। तो जितना आप वेट करेंगे कभी कभी उतना स्टॉप लॉस छोटा हो जाता है। आप बात कर रहे हैं ना आयशर मोटर की, तो आयशर मोटर 2100 का स्टॉक है, मतलब आइडियली आपके पास में 20 रुपए का स्टॉप लॉस होना चाहिए, लेकिन अगर आप वेट करेंगे तो कभी-कभी ये जो है आपका सिर्फ और सिर्फ, अगर आप ध्यान से देखें तो पांच रुपए का स्टॉप लॉस है यहां पे। इसीलिए मैं कहता हूं वेट कीजिए राइट एंट्री का। देखिए यहां पांच रुपए के स्टॉप लॉस पे आपने जो है ऑलमोस्ट आपको टेन टू ट्वेल्व पॉइंट जो है उसका वो मिल गया। इसीलिए मैं पूरा दिन बैठा रहता हूं, वेट करता हूं कि जो है मुझे अच्छी अपॉर्चुनिटी मिले और वहां से फिर हम ट्रेड लें। जल्दबाजी में कुछ नहीं रखा, ठीक है, जल्दबाजी में कुछ नहीं रखा है। अगले ट्रेड की बात करें, हिंडाल्को की बात करते हैं। तो हिंडाल्को में देखिए ये मार्केट शुरू हुआ, पहला कैंडल देखिए कितना भारी बड़ा हो गया। उसके बाद जो है जब एकदम गिरती है मार्केट तो एक प्रॉफिट बुकिंग आती है। प्रॉफिट बुकिंग के बाद में पहला डोजी के ऊपर इसने बनना शुरू कर दिया, देखिए सपोर्ट ले लिया। ये चीज आपको आइडेंटिफाई करनी है। उसके बाद देखिए क्या आराम से इसने ऊपर गया है। जब तो गाइज ये था हमारा रिकैप जो कल के लिए था। आपको कोई क्वेश्चन क्वेरी हो तो आप हमें डेफिनेटली पूछ सकते हैं, right. So guys that's all about it. I will see you into my next video. Have a nice day.
Friends, जैसा कि आप जानते हैं कि हर Stocks Selection के पीछे चार्ट रीडिंग का एक इंपॉर्टेंट रोल होता है। तो अगर आप चार्ट रीडिंग सीखना चाहते हैं, चार्ट रीडिंग के कंपोनेंट्स को समझना चाहते हैं, candles, how to build your strategies, how to understand the movement, how to identify the support resistance और इंडिकेटर्स को कैसे रीड किया जाता है, उनसे आपके एंट्री एग्जिट कैसे निकाला जा सकता है, तो आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं हमारे ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम पर। हमारे पास दो प्रोग्राम्स होते हैं, एक वो जिसमें आप चार्ट रीडिंग और Stocks Selection की बात करते हैं, जहां पे हम इंट्राडे और पोजीशंस जो हैं आइडेंटिफाई करते हैं। दूसरा वो अगर आपका टाइम कम होता है तो आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं Options Strategies के लिए भी। Options Strategies में हम वो सब कवर करते हैं जिससे आप निफ्टी और बैंक निफ्टी को इजीली ऑप्शंस के थ्रू ट्रेड कर सकते हैं। तो अगर आपका हमारे प्रोग्राम्स के लिए क्वेरी है, क्वेश्चन है, तो आप हमें व्हाट्सएप करके और 9711411007 पर ज्यादा इंफॉर्मेशन गैदर कर सकते हैं।